श्यामपोर के जंगल में टूनी नाम की चेडियां अपने पती और अपनी साथ कुसुन के साथ रहती थी टूनी की एक ननद भी थी जिसका नाम चंपा था वो बहुत ही कंजूस थी और हमेशा ही घर के कावों में कंजूस ही करती थी टूनी उसका सुभाव जानती थी इसलिए वो उसके साथ कहीं भी आना जाना ये घुना फिरना पसंद नहीं करती थी फिर एक दिन टूनी की ननद अपने किसी काम से कॉलेज जा रही थी तो उसने टूनी को अपने साथ चलने को कहा औरे टूनी भाबी आप तो मेरी साथ चलो न वैसे भी मुझे थोड़े कंपनी मिल जाएगी खामगो मैं भी बोर हो जाऊंगी टूनी पहले भी उसके साथ बहार जाशुकी थी और वो जानती थी कि उसके साथ बहार जाना कितना खत्रनाक है इसने वो जाने से इंकार करने लगी नहीं आप ही चाहिए ननाच जी पैसे भी मुझे घर पे बहुत ही काम है प्रे मा अग तुम ही कहूना कि बाबी मेरे साथ चले चली जे इसके साथ तेरे घर का काम बेर कर लोगी टूनी को मजबूरन चमपा के साथ जाना पड़ा टूनी को मजबूरन चमपा के साथ जाना पड़ा और वो जैसे ही और्टो लेनी लगी तो चमपा ने उससे कहा अरे क्या बाबी आप भी वी सुपह बरबाद कर रही हो इसे भी कॉलेज कहां दूर है यहीं तो है बस पांच किलमेटर दूर और वहां तक दाम यूही टेल से टेल से बाच जाएंगे इसे भाने हमारे जॉगिंग भी हो जाएगी तब ही टूनी मुस्करा देती है और मन ही मन केती है वस इसलिए में इसके साथ नहीं आती कंच्यूस कहेंगी खुद तो पैधर चलकर मरी की ही और मुझे भी मरवाती की ऐसे ही कॉलेट से आने के बाद वो एक सूट के दुकान पर आ जाती है चले रधा भी कुछ खरीतते है हाँ हाँ चले न इसके बाद वो दुकान दर उन्हें कुछ सूट दिखाता है देखिए मैडम एक नंबर का सूट है और अभी ही ने आया है मार्केट में कितने को है दो हजार रुपिय ओम इतने भी अच्छ नहीं है चलो और दिखाँ दुकान दर उसे सूट दिखाता है पर चमपा को कोई भी सूट पसंद नहीं आता है या ये कहें कि उसे किसी भी सूट का रेट पसंद नहीं आता है अरे बहन जी कबसे मैं आपको सूट दिखाये जा रहा हूँ और आपको अभी तक कोई भी सूट पसंद नहीं आया जल्दी कीजिए और भी पच्छी लाइन में है अरे भाई जब तक सूट पसंद नहीं आएगा तो क्यासी खरीद लूँगी और आप दिखा दे कितने महंगे महंगे सूट रहे हो और इन पर बाव और दूब बड़ा चिड़ा कर बिता रहे हो चलो बाबी आप कहीं और से ले लेंगे ये भाईया सही नहीं है लेना देना तो किछ है नहीं आ जाते हैं टाइम पास करने चल बे छोटू इन नहीं मैडम को दिखा इसके बाद वो दोनों दुकान के बाहर आ जाती है टूनी को बहुत जोर जोर टूनी को बहुत जोर से प्यास लग रही थी इसलिए उसने गंडे का जूस पीने को बोला अरे क्या बाबे अबे ये गंडे का जूस पी रहे है पता है कितने गंडे तरीकी से बनाते हैं पेहे ये लग जूस चलो आप घर चलो वहाँ अपसी गंजी बना कर पी ले ना टूनी का बहुत ही मन था पर उसकी वो कंजूस नंद की वज़े से वो जूस तक नहीं पी पाई और उसे फिर से पैदल ही लेकर आ गए बस इसलिए नहीं आती थी मैं इसकी साथ इसकी कंजूसी की वज़े से सब जीलना मुझे ही पढ़ता है इसके बाद वो दोनों घर आ जाती है टूनी की तो पैरों ने जवाब दे दिया था उससे अब खड़ा तक नहीं हुआ जा रहा था तब ही उसकी सास आई और उससे पूछने लगी अरे वाँ हुआ ही तुम दोना कॉलिट से हाँ माँ क्या बात कुछ लाई नहीं अरे माँ मेरा मंतब बहुत था तुम्हें पता है कि बिजली का बिल कितना होता है रोखो मैं अब ही सारी लाइट और पंके बंद कर देती हूँ और हम सभी यहां बाहर बैठते हैं इसके बाद चंपा घर की सारी लाइट और पंके बंद करकी टूनी और अपनी माँ को बाहर पेड के नीचे आने को कहती है टूनी की हालत वैसे ही खराब थी और उपर से चमपा ने पंखा बंद करके उन्हें बाहर बैठने पर मजबूर कर दिया था फिर एक दिन टूनी को चक कर आ गया फिर एक दिन टूनी को चग कर आ गए और वो बेहोश हो गई चमपा जल्दी से भागती हुई डॉक्टर को बुला कर लाई मुभारक हो आपकी बहु माँ बनने वाली है चमपा और उसकी माँ बहुत खुश हो गई धीरे धीरे समय गुजरने लगा सास और नत दोनों को उमीद थे कि टूनी को लड़का होगा पर उनकी उमीदों पर पानी तब फिर गया जब टूनी को लड़की हो गई अरे माँ टूनी भाबी का तो लड़की हुई है और तुम जानती हो ना कि लड़की के कितने कर्चे होते हैं उसकी सब पढ़ाई लिखाए और रिशादी और कितना दहीस भी दिना पड़ता है हाँ चबब बेटी तो सही कह रही है पर करे तो क्या करे अब क्यों न माहव ऐसा करें कि उस लड़की को उठा कर कई फैक आई ऐसे ही हमें उसे चुटकारा मिल जाएगा और किसी को पता नहीं चुलेगा तूनी जो बहुत ही गहरी नीन में अपनी बेटी को गले लगाए सू रही थी उसे अपनी सास और अपनी ननत के ऐसे विचारी की कोई भनक नहीं थी कि उसकी सास और ननत का ये कंजूस पना इतना नीचे तक आ जाएगा कि वो उसकी ही बेटी को एक बोच समझ कर मारने के सोचेंगे इसके बाद चमपा ने उस बच्ची को उठा कर बाहर एक जंगल में ले जाकर छोड़ दिया टूनी अपनी बच्ची को देखने लगी तो उसे कहीं नहीं मिली ऐसे ही दो महीने बीद गए टूनी फिर से पेट से हुई पर इस बार उसने सूचा कि वो अपने बच्ची का खोब ख्याल रखेगी इसलिए वो एक दिन फल वाले से फल खरीदने लगी कि तभी उसकी ननत चंपा वहां आ गई औरे भाबी क्या खरीद रही हो कुछ नहीं चंपा मैं तो बस कुछ फल खरीद रही थी औरे इसके बस सही फल नहीं है तो मेरे सचलो मैं तुमको अच्छे फल देती हो और हाँ जो पैसे तुम इसके देने वाली थी वह तुम मुझे दे देना तूने उसकी बात माल लेती है और घर के अंदर आ जाती है और चंपा उसे बहुत ही बेकार और सड़े होए फल ला कर देती है लो भाबी ये खा और हाँ बैसे मुझे दे दो तूनी वह पैसे उसे दे देती है फिर आगे से चमपा टूनी के खाने में भी कंजूसी करने लगी जो अच्छा अच्छा खाना उसके लिए आता वो तो वो खुद खा ले थी और सड़ा हुआ बासी खाना वो टूनी को दे दी थी ऐसे ही कुछ महीने बीद गए टूनी को एक दिन चमपा ने चार दिन बासी रोटी और सबजी खिला दी जिस कारण टूनी को दस्त लग गए और वो कमजोर होगी और चक्कर खाकर सीडियों से गिर गई जिस कारण उसका बच्चा मर गया तब ये बाद जब टूनी के पती को पता चली तो उसने चमपा को खूब सुनाया मैं तो सोचता था कि ये तिरी नदान हरकते हैं और तू धीरे धीरे समझ जाएगी पर मुझे नहीं पता था कि तिरी इस कंजूर्शी की कीमत हमें ऐसे चुका नहीं होगी